माइ डियर स्टुनेंट्स वेलकम बैक तो माइटूब चनल फ्रेंट्स आज की टॉपिक की बात करते हैं बिजी प्लस जीरंड अब फ्रेंड्स यह बिजी के साथ हम जीरंड यूज करना सीखेंगे अब इसकों कैसे यूज करते हैं जीरंड क्या होता है फ्रेंड्स जीरंड आपने फटा होगा B में ऑ ये यूज कर देते हैं वह जीर्व हो जाता है जीरंड के बहुत सारे रूल्स होते है आप सर्च कर सकते हैं कर सकते हैं तो आज हमारा तॉपिक है बिजी प्लस जीरंड बिजी के तुरंद बाद हमें जीरंड यूज करनाimentos ली liksom करना होगा कि में विश्ट आए जाए मैं पढ़ाने में विश्ट हूं वे खेलने में विश्ट हैं माखाना बनाने में विश्ट हैं जब ऐसे sentences आए वहां पर हमें यूज करना होता है busy प्लैस जीरंड अभी इसके पहले helping और आप हमें यूज करना होगा इसे मार पास्टेंस है वाजबर फ्यूचर है जो भी वाटेबर जो भी टेंस होगा हमें अकॉडिक टूटेंस helping बिश्ट करने होगी यहां मैंने बहुत सारे एक्जामपल्स लिखे हुए हैं तो सीखते हैं एक्जामपल्स के टूब यहांपर फर्स्ट एक्जामपल है वह खाना खाने में वेस्ट है अब देगों यहां पर यहां पर भी आगया अब इसको होम कैसे चंज करते हैं इंगलिस यह मुझे शीकना होगा वैं काना खाने में घस्त है वैं इंगलिस होती है ही अब ही सिंग्लर है एंड शिंग्लर के साथ we have to use a help is he is अब इसके बात क्या है बिजी क्या करने में खाना खाने में तो खाने की होती है इट और इसे में हमें आएंजी यह करना होगा eating food so your answer he is busy eating food next बच्चे सरकस देखने में वैस्त है कौन वैस्त है बच्चे बच्चे क Two oldu प्रोल को सब्सक्रां होता है आप द़ब के चिल्डरेनग कि अब यहां पर नहीं हम यूज करना होता है राट कि अब है क्या इन अब क्या धिसी पहर क्या करने में वीजी यह सरकत देखने में यहां देखने की हो जाएगी वाच आएंजी यूज़ करेंगे वाचिंग दा अब क्या देख रहा है ये सरकस क्या वाच कर रहा है सरकस को सपेरा सांप पकड़ने में वैस्त है सपेरा सिंग्लर नमबर है तो आप करेंगे आइसनायक चामर आइसनायक चामर अब ये सिंग्लर नमबर है अब सिंग्लर है हम यूज़ करना होता है इज आइसनायक चामर इज बिजी इज बिजी अब किसमें बिजी है इसनायक को पकड़ने में सांप को पकड़ने में यहां क्या हो जाएगा कैचिंग स्नैक कैचिंग स्नैक यहां साब साब लिख दे रहा हूं है स्पेज थोड़ा सक्कम है यस स्नैक नेक्स्ट पहलवान विरोधियों को हराने में वैस्त था अभी तक हम बात कर रहे थे प्रिजेंट एंस की बट ना बात कर रहे हैं हम लोग पास्टेंस की एंड पास्ट में वाज एंड वर यहां क्या लिखे पहलवान विरोधियों को हराने में वैस्ता पहलवान की रेसलर दा रेसलर दे रेसलर वाज पास्टेंस है सिंक्रा ली पास्ट युज करेंगे एंड प्लीवेर के साथ में वर युज करना होगा दार्ज़र वाज अब क्या था य় बिजी किस्को हराने में विरोधियों की और विरोधियों को होती है अपोनेंस the opponents यहां लिख दे रहा हूं है opponents okay the wrestler was busy defeating the opponents O W P O N A N T S okay question 5th and last उस्ताद बिस्मिल्ला खां सहनाई बजाने में वैस्ट थे आपको पताए महान परसन थे आप ग्रेट परसन थे आप लिखेंगे उस्ताद कि बिस्मिल्ला खां अब सिंग्लर नंबर है वाज यूज करेंगे वाज busily उस्ताद बिस्मिल्ला खां वाज बिजी क्या करने में सहनाई बजाने में अब यहां बजाने की play आपको यूज करना होगा playing क्या बजा रहे थे सहनाई आप सैनाई आप यह सर्च भी कर सकते हो सहनाई के नेम सहनाई कैसे पड़ा आप यह सर्च करते हो बहुत ही इंट्रेस्टिंग चीज आप सीखने को मिलेगी आपको फ्रेंज आज को सेशन अच्छा लगा है सो प्लीज सब्सक्राइब आर यूट्यूब चैनल एंड ऐसे ही इंट्रेस्टिंग देखने के लिए हमारे साथ जुड़ रहें